दोस्तों शायद आप लोग नहीं जानते होंगे हम आपको बता दे परकास राज टुकडे टुकडे गैंग के मेंबर है मोधी के खिलाब खूब अनापशनाब बोला है आपको बता दे कि लोग सबा चुनाब के नतीजे आ गए हैं और देश से टुकडे टुकडे गैंग का सुपड़ साफ हो चुका है परकास राज की हार हुई है जो कि टुकडे टुकडे गैंग के एक्टिव मेंबर है बेंगलूर सेंट्रल सीट पर राज पकाश ने निड़दले परत्याशी के रूप में चुनाब लड़ा था बेंगलूर सेंट्रल सीट पर पकाश राज की बुरी हार हुई है और उनकी जमानत तक जपत हो चुकी है बेंगलूर सेंट्रल की जंता ने परकाश राज की राजनीती के टुकडे टुकडे कर दिये परकाश राज एक्टर थे फिर वो राजनीती में आए मौधी विरोध की राजनादी की परकाश राज टुकडे टुकडे गैंग के एक्टिव मेंबर बन गए उन्होंने शेहला रशीद कनहिया कुमार, उमर खालिद, कैजरिवाल जैसे लोगों का समर्थन किया मौधी के खिलाब परकाश राज ने खूब अनाप्शना बयान दिये और खुद को एक बड़ा नेता मानते हुए बेंगलूर सेंटरल सीट से चुनाव लड़ा आज 23 मही को जंदाने टुकडे टुकडे गैंक के ही टुकडे कर दिये और परकाश राज की बेंगलूर सेंटरल सीट पर जमानत जब्त हो गई है दोस्तों और अधिक जानकारी के लिए आप चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी जरूर दबाए जिससे आप और हम हमेशा जुड़े रहें धन्यवाद